हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं majun Arad khurma के बारे में, जो आप सब इस वीडियो में देख सकते हैं। और ये new shama कंपनी का है और यूनानी फार्मेसी की सभी कंपनियां इस नाम से बनाती है और ये आपको आसानी से यूनानी दुकानों पे आपको ये मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं कि ये किन किन औषधियों से मिलकर ये majun Arad khurma बनाया गया है। जो इसमें औषधियाँ हैं दोस्तों, इलायची खुर्द, पीपल कलन, इलायची, जंजबील, सिंघाड़ा शुष्क, किरान फूल, छुहाड़ा, गोंद कीकर, मगज बादाम सीरी, मगज पिस्ता, मगज अखरोट, मगज नरजील, ऐसे कुछ औषधियों से मिलकर ये majun Arad khurma बनाया गया है। इसके फ़ायदे के बारे में जानते हैं दोस्तों, तो majun Arad khurma वीर्य को गाढ़ा करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त काम करती है। अगर आपका वीर्य बिल्कुल पतला है और पतलेपन की वजह से आपको शीघ्रपतन की समस्या है, nightfall की समस्या है और धात रोग की समस्या है, तो उसे ठीक करने के लिए majun Arad khurma का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, क्योंकि majun Arad khurma वीर्य को बहुत तेज़ी से गाढ़ा करता है और जब वीर्य गाढ़ा हो जाएगा तो ये सभी समस्याएं बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आप majun Arad khurma का इस्तेमाल करते हैं तो ये कमजोरी को दूर करता है। अगर आपके शरीर में किसी प्रकार की कमजोरी है तो आप majun Arad khurma का इस्तेमाल करते हैं तो ये कमजोरी को दूर करता है, शरीर में ताकत पैदा करता है। अगर बढ़ती उम्र के कारण आपके शरीर में कमजोरी आ गई है, जोश पावर की कमी हो गई है, तो आप majun Arad khurma का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो लोग बचपन में गलतियां किए हैं, यानी ज़्यादा हस्तमैथुन करने की वजह से अपने वीर्य को ज़्यादा मात्रा में नाश कर दिए हैं और जिसकी वजह से उनका वीर्य बिल्कुल पतला हो गया है, बिना इरादा का ही उनका वीर्य निकल जाता है, तो ऐसे समस्याओं में भी आप majun Arad khurma का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जब वीर्य गाढ़ा हो जाएगा तो ये सभी समस्याएं बिल्कुल ठीक हो जाती है दोस्तों। क्योंकि जब तक वीर्य गाढ़ा नहीं होगा तब तक ये समस्याएं आपकी ठीक नहीं होगी, आप कितना भी मेडिसिन खा लीजिए। तो आप majun Arad khurma का इस्तेमाल करके आप अपने समस्या को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं और बहुत ही ज़बरदस्त काम करती है majun Arad khurma। दोस्तों आप कम से कम एक से दो महीने आप कंटिन्यू इस्तेमाल करिए, तब जाके आपको बहुत ही बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों इसके साथ में आप कुर्स कुश्ता कलई का इस्तेमाल करते हैं तो और भी जल्दी आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। इस्तेमाल करने का तरीका, सुबह और शाम एक एक चम्मच आपको हल्के गुनगुने दूध के साथ में आपको लेना है और इस दवा का आप कंटिन्यू इस्तेमाल करिए, आपकी समस्या बिल्कुल जड़ से ही ठीक हो जाएगी। परहेज की बात करता हूँ तो आपको तली भुनी चीज़ें बिल्कुल नहीं खाना है, गर्म प्रकार की चीज़ें कम करना है और खट्टा चीज़ नहीं खाना है।
उम्मीद करता हूं दोस्तों हमारे इस वीडियो को आप सब ज़रूर पसंद करेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, घंटी को दबाएंगे ताकि ऐसे ही वीडियो आप सबको मिलती रहे। Namskar Dosto-.